जिहां ना ये जमीन पर थूख सकते थे और ना ही छोड़ सकते थे पैरों के निशान एक मसीहा जब जमीन पर उत्रा तो नफरत की फिर अपमानों के कांटों का हार लिए खड़ी थे कारी दूशित कर दिया जोतो दीमराग अमेरिका में जिक्षा लेकर क्या करना चाहती हो वो वो क्या रियासत का सेना सचिव हूँ निरादर सहन नहीं करूँगा एक क्या सुन्दर छपा है ये विजेस मारक उन पांट सो महार शूरवीरों की आगार है जिनोंने 28,000 की प्षेना को कुछ ही घंटों में कुचल डाला था हिल्टन यांग निससंदेह रुपिया मिस्मैनेज होगा हमारी जंग ब्राम्भनों से नहीं ब्राम्भन वाद से है सीटों और नौकरियों में रिजर्वेशन वैसे रहो जैसे स्वर्ण जाती की स्त्रियां रहती है तुन मच्फूतों का जीवन कैसे सुधार दोगे भगत सिंगर उनके साथियों की जान दे हम ऐसा सम्विधान प्रवान नहीं करेंगे जो भारत के लोगों की मर्जी से नहीं बनेगा गांधी जी आपने मुझे बुलाया है ज्यात्ति आप कर रहे हैं दोशी मुझे बनाया जा रहा है भिंदूओं की आने वाली पीडियां पढ़कर मेरी जैजै कार करेंगी मेरा समाज सोया पढ़ा है इसलिए मैं जाग रहा हूँ समविधान कितना भी अच्छा क्यों न हो अगर लागू करने वाले अच्छे नहीं होंगे तो समविधान बुरा ही साबित होगा डॉक्टर शार्दा मैं ऐसे मंत्री मंडल में नहीं रहूंगा बिल जिसको मैंने बदल भी दिया था उसकी भी हत्या कर दी गए आपको तब तक इनसाफ नहीं मिलेगा जब तक समाज की रचना बदल नहीं जाती गलत आस्थाने ही आज तक दलितों की शक्ती को पानी में बहाया है अगर मेरे मन में नफरत और बदले की भावना आ जाती तो शायद मैं तबाही मचाने की दिशा में चला जाता आपी झाल आपी